स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों, संविदा कर्मियों का बढ़ने वाला है मानदेय, मुखिया और वार्ड सदस्य को मिलेगा बॉडीगार्ड, विकास आयुक्त की समीक्षा बैठक फिर होगी। इन संविदा कर्मियों को जो है कि संविदा कर्मी भी मानने से इनकार कर रही है सरकार। मुखिया समेत जनप्रतिनिधियों को मिलेगा बॉडीगार्ड, सुरक्षा को लेकर सम्राट चौधरी ने तस्वीर साफ कर दिया है। बिहार के गोपालगंज जिले में पत्रकारों से बात करते हुए सम्राट चौधरी ने कहा कि सरकार तेरह बिंदुओं पर एजेंडा क्लियर कर चुकी है। अब कोई दरोगा लेवल का अधिकारी पंचायत प्रतिनिधियों की हत्या की जांच नहीं करेगा। साथ ही पूरी प्रक्रिया, यदि किसी वार्ड सदस्य, किसी मुखिया की हत्या होती है तो पूरी प्रक्रिया का स्पीडी ट्रायल करवाकर सजा दिलवाया जाएगा। बिहार में जनप्रतिनिधियों, जिनमें वार्ड सदस्य और मुखिया की सुरक्षा को लेकर सरकार गंभीर है। राज्य में त्रिस्तरीय चुनावों के बाद बहुत से जनप्रतिनिधियों की हत्या हो चुकी है। गृह विभाग ने इस पर तेरह बिंदुओं पर जो है कि निर्देश जारी किया है। आपराधिक घटना में मुखिया या वार्ड सदस्य की हत्या होने पर एसआईटी का गठन किया जाएगा और एसआईटी जो है कि जांच और कार्रवाई करेगी। साथ ही यदि कोई वार्ड सदस्य और मुखिया जो है कि आर्म्स का लाइसेंस लेना चाहते हैं, हथियार का लाइसेंस लेना चाहते हैं या उन्हें बॉडीगार्ड की जरूरत है तो जिला में जिला सुरक्षा समिति के समक्ष आवेदन देकर वह इससे संबंधित जो है कि अपनी मांग को रख सकते हैं, जहां से जिला पदाधिकारी के द्वारा वार्ड सदस्य या सुरक्षा समिति के द्वारा वार्ड सदस्य और मुखिया और बिहार के अन्य भी जनप्रतिनिधि, जिन्हें जनप्रतिनिधि की श्रेणी में सरकार मानती है, उन लोगों को जो है कि हथियार भी मुहैया कराएगी, हथियार का लाइसेंस भी मुहैया कराएगी और साथ ही बॉडीगार्ड भी देगी। तो यह जो है कि पंचायती राज विभाग के मंत्री सम्राट चौधरी के द्वारा बताया गया है। पत्रकारों से बातचीत के क्रम में सारी बातें कही गई है, जिनमें कहा गया है कि बिहार के पंचायत प्रतिनिधियों की सुरक्षा को लेकर सरकार जो है कि तेरह बिंदुओं पर अपना स्टैंड क्लियर कर चुकी है। चूँकि जो भी जनप्रतिनिधि हैं उन्हें यदि किसी प्रकार का खतरा महसूस होता है तो वह जिला सुरक्षा समिति के समक्ष जो है कि अपना आवेदन देंगे और आवेदन पर जिला सुरक्षा समिति के द्वारा विचार करके जिस तरह की उनकी मांगे होगी या उन्हें हथियार का लाइसेंस चाहिए होगा तो सरकार उन्हें हथियार का लाइसेंस मुहैया कराएगी या उन्हें बॉडीगार्ड की आवश्यकता होगी तो सरकार उन्हें बॉडीगार्ड मुहैया कराएगी। साथ ही उनका कहना है कि बिहार के मुखिया की यदि किसी आपराधिक घटना में हत्या की जाती है तो उसका स्पीडी ट्रायल करवाया जाएगा, एसआईटी से उसका जांच होगा और दोषियों को सजा दिलवाया जाएगा। तो खबरों में आगे बढ़ते हैं। तो विकास आयुक्त की समीक्षा बैठक संपन्न हुई है। तो आप लोग जानते हैं कि बिहार के विकास आयुक्त ने पिछले दिनों समीक्षा बैठक किया, जिनमें बिहार के संविदा कर्मियों के मानदेय के संबंध में समीक्षा की गई है और मार्च के अगले हफ़्ते में, जी हाँ, मार्च मार्च बीतने के बाद में, मार्च अप्रैल के जो है कि पहले हफ़्ते में, मार्च बीतने के बाद जो अप्रैल का महीना आएगा 31 मार्च के बाद संविदा कर्मियों के मानदेय में जो है कि सरकार को जो भी अपना वृद्धि करना है, जो भी सरकार को जो है कि जितना वृद्धि करना है वह सारा जो है कि हो जाएगा। सूत्रों के हवाले से यह खबर प्राप्त हुई है, जिनमें कहा गया है चूँकि जिला में संविदा कर्मियों की बैठक चल रही थी और चूँकि प्रदेश स्तर के लोग भी इसमें शामिल हुए थे, जिनमें जो है कि हम भी शामिल हुए थे, तो हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। सारे संविदा कर्मी एकजुट होकर वहां पर मीटिंग किए, जिनमें जो है कि सारी बातों पर विचार विमर्श हुआ। तो अप्रैल महीने में, अप्रैल के पहले हफ्ते में बिहार के संविदा कर्मियों को जो है कि मानदेय वृद्धि का लाभ सरकार जो है कि अचूक रूप से देने जा रही है। और चूंकि सेवा अभिलेख का मामला अभी जो है कि उसमें कुछ अड़चन उत्पन्न हो गया है, सूत्रों के हवाले से हमको जानकारी मिली है कि बिहार सरकार जो है कि कह रही है कि जो लोग अस्थायी हैं उन्हीं का सेवा अभिलेख बनाया जाए। हालांकि ऐसा कोई पत्र अभी सरकार के तरफ से जारी नहीं किया गया है, न ही सरकार ने किसी संविदा कर्मी के पद को संबोधित पत्र विभाग से जारी किया है। सभी विभागों के प्रधान को पत्र दिया गया है, जिनमें कहा गया है कि बिहार के संविदा कर्मियों के सेवा अभिलेख का निर्माण करवाया जाए, किंतु राज्य सरकार के स्तर से किसी पद को चिन्हित नहीं किया गया है। पद को चिन्हित करने का काम जिला स्तर के पदाधिकारी ही कर रहे हैं, जिनमें जिला पंचायत राज पदाधिकारी, जिला पदाधिकारी और संबंधित विभागों के जिला स्तरीय अधिकारी जो है कि अपने अधीनस्थों को निर्देश देते वक्त पदों का जो है कि उल्लेख कर रहे हैं कि फला फला पद पर नियुक्त व्यक्तियों का संविदा कर्मियों का सेवा अभिलेख बनाया जाए। ताज़ा मामला जो है कि आया है, जिनमें कुछ पत्र रद्द हुए हैं, जिसकी वजह से जो है कि ऐसा माना जा रहा है कि सरकार के तरफ से स्थिति जब तक स्पष्ट नहीं कर दी जाती है कि किन लोगों का जो है कि सेवा अभिलेख बनेगा। अभी हाल फिल वक्त जो खबर हमें प्राप्त है उसके अनुसार सरकार के तरफ से यह कहा गया है और बताया जा रहा है, जो कि लिखित रूप में नहीं है, मौखिक तौर पर सरकार जो है कि कह रही है कि जो लोग अस्थाई हैं तो सरकार किसे अस्थाई मानती है, तो जो जिनका सेवा साठ वर्षों के लिए जो है कि पहले से किया जा चुका है, जिनका सेवा जो है कि साठ वर्षों से के लिए किया जा चुका है, सरकार उसी को अस्थाई मानती है। और जिन लोगों का प्रक्रिया में है, जिनका सेवा साठ साल होने वाला है, उनके सेवा अभिलेख सरकार के तरफ से अड़चन उत्पन्न किया जा रहा है, जो कतई उचित नहीं है। चूँकि सरकार को जो मानदंड तय करना चाहिए वो उसमें देखना चाहिए कि पाँच वर्षों से अधिक समय से जो लोग कार्य कर रहे हैं उन्हें संविदा कर्मी घोषित करे, किंतु सरकार जो है कि यहाँ अड़चन उत्पन्न कर रही है, जिसे जिले से जारी पत्र को जिला स्तरीय अधिकारियों को रद्द करना पड़ रहा है, जो कि बहुत ही क्षोभ का विषय है। तो यहाँ हमने आपको बताया सेवा अभिलेख से संबंधित बातें, हमने मानदेय के संबंध में भी आपको बता दिया कि समीक्षा बैठक विकास आयुक्त के द्वारा संपन्न हो चुकी है और जो है कि आने वाले दिनों में जो कि अब मार्च का महीना समाप्त होने के बाद अप्रैल के पहले हफ्ते तक बिहार के संविदा कर्मियों के मानदेय में वृद्धि हो जाएगी। यहाँ जब हम संविदा कर्मियों की बात करते हैं तो हमारे जो सब्सक्राइबर हैं अलग अलग कमेंट करके जो है पूछते हैं अपने अपने बारे में कि फला विभाग में फला पद पर कार्यरत व्यक्तियों का क्या होगा। तो यहाँ हम स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि विकास आयुक्त के द्वारा जो समीक्षा की गई है वह बिहार के तमाम संविदा कर्मी, चाहे वह किसी भी विभाग में किसी भी पद पर कार्यरत हो, चाहे उनकी सेवा अस्थायी हो या अस्थायी हो, अल्पकाल के लिए ही उनको नियुक्त किया गया हो, उनके मानदेय में भी सरकार वृद्धि करने जा रही है। इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है, इसमें कहीं से कोई असमंजस की स्थिति नहीं है। हाँ, लेकिन सेवा अभिलेख में जो है कि सरकार के तरफ से यह जो है कि मौखिक निर्देश शायद अधिकारियों को दिया गया है, शायद इसलिए कि जो है कि कोई खुल कर कुछ बता नहीं रहा है, लेकिन पत्र जो जारी हो रहे हैं उन पत्रों को रद्द किया जा रहा है। तो जब तक सरकार लिखित आदेश जारी नहीं करती है तब तक इस बात की पुष्टि कौन करेगा कि सरकार कर रही है। और जब जिले के पदाधिकारी पत्र जारी कर रहे हैं कि फला फला पद पर नियोजित इन व्यक्तियों की जो है कि सेवा अभिलेख तैयार किया जाए और 24 घंटे के अंदर पत्र को रद्द कर रहे हैं, तो इन पत्रों को रद्द कौन करवा सकता है? जिले के अधिकारी के ऊपर कौन होते हैं? जिले के अधिकारी के ऊपर राज्य स्तरीय सचिव होते हैं, प्रधान सचिव होते हैं, मंत्री होते हैं। ये लोग कौन हैं? प्रधान सचिव क्या होते हैं? सरकार होते हैं। मंत्री क्या होते हैं? सरकार होते हैं। तो शक की सुई इन्हीं की तरफ घूम रहा है कि यही लोग जो है कि कह के पत्र को रद्द करवा रहे हैं। क्योंकि न्याय मित्र और सचिवों के सेवा अभिलेख तैयार करने का दो पत्र जारी हुआ था, दोनों पत्र को 24 घंटे के अंदर रद्द करके संशोधित पत्र जारी करने की बात कही गई। तो इसलिए ऐसा लग रहा है कि सरकार जो है कि कर रही है, लेकिन सरकार जो है कि इस चीज़ से बच भी रही है। सामने से कोई न बयान आ रहा है, न कोई पत्र जारी हो रहा है, लेकिन सारा खेल हो रहा है। तो संविदा कर्मियों के लिए आज एक बहुत ही अच्छी खबर निकल कर यह आई है कि जो है कि मार्च के बाद और अप्रैल के पहले हफ्ते में जो है कि सारे संविदा कर्मियों का जो लंबित मानदेय का मामला है वह क्लियर हो जाएगा। सभी लोगों के मानदेय में कितनी वृद्धि सरकार को करनी है वह जो है कि स्पष्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के इस संक्षिप्त खबर के साथ ही हम अपनी वीडियो को जो है कि समाप्त करने जा रहे हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।